Hello everyone, welcome back to our channel. So आप सभी को लोहड़ी की बहुत बहुत शुभकामनाएं और Sakatchauth के व्रत की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज है sakat ka vrat, तो उसी की तैयारी मैं यहाँ पे कर रही थी। शाम का बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था क्योंकि आज था मंडे और मंडे के दिन पीठ लगती है यहाँ पर, तो हम सब्जी लेने जाते हैं दिन के टाइम पर, तो एक डेढ़ दो घंटे आराम से हमारे वहाँ चले जाते हैं। तो शाम के छः बज गए थे और बहुत गंदी बारिश आई थी आज यहाँ पे, ओले भी पड़ गए थे और हम वहीं थे। तो मज़ा तो आता है पर ठंड में थोड़ा ये रहता है कि भीग जाओ तो बीमार होने का डर रहता है। तो यहाँ पर फटाफट से घर आकर के मैंने हाथ वगैरह कपड़े वगैरह जो बदले बदलने थे बदल लिए। उसके बाद मैं घुसी थी किचन में क्योंकि प्रसाद तो बिल्कुल अच्छे से बनाना पड़ता है, एक एक चीज़ साफ़ सुथरी होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात है जो तिल मैंने मंगा रखे थे उसमें बहुत ही ज़्यादा बारीक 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 कचरा था, तो मुझे बार बार ये शक हो रहा था कि यार कुछ रह तो नहीं गया, कुछ रह तो नहीं गया, इसको ठीक से साफ़ कर लूँ, क्योंकि बोलते हैं कि प्रसाद को हमेशा साफ़ सुथरे तरीके से ही बनाना चाहिए। <laughs> तो मेरे माइंड में एक ये रहा था यार फिर से एक बार कर लूँ साफ़ इसको, फिर से एक बार तिल को साफ़ कर लूँ, क्योंकि मैं मम्मी और बोलते हैं कि वाइट तिल हमेशा थोड़ा साफ़ ही आते हैं, पर इसमें पता नहीं क्यों इतना वो था, बीच बीच में मुझे शक आ रहा था। तो अब मैंने पाँच छः बार तिल को अलग अलग कर करके साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैं इसको भूनूंगी, जो तिलकुट के प्रसाद बनाने का प्रोसेस होता है वो स्टार्ट करूँगी। तो ये मैंने चढ़ा दी है नॉन स्टिक कढ़ाई, यही मैंने ऑनलाइन मंगवाई थी, तो इसी बहाने इस, इसका शुभ मुहूर्त भी हो गया है कढ़ाई का। कहते हैं कि कढ़ाई या कोई भी बर्तन लो तो उसमें मीठा ही बनाना चाहिए, तो मैंने सोचा इससे अच्छा मौका और कहाँ मिलेगा, प्रसाद इसी में बना लेती हूँ। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से साफ़ करने के बाद तिल को मैं भून रही हूँ, उसको ब्राउन होने तक मैं भूनती रहूँगी। कोई कोई तो प्रसाद तिलकुट के प्रसाद को कूट कर बनाता है, जो इमाम जस्ते आता है, मतलब बड़ा सा होता है ना जो, उसमें कूट कूट के बनाता है, पर मेरे पास वो नहीं है तो मैं इसको मिक्सी में ही पीसूँगी। और गुड़ वगैरह तो सब कुछ था, पर इसमें मैं शक्कर ही डालूंगी क्योंकि शक्कर अवेलेबल थी, तो इसलिए मैंने गुड़ की ज़्यादा वो नहीं करी। और आप इसमें अलग अलग चीज़ें भी डाल सकते हैं, जैसे कि आप नारियल कोर के इसमें डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और अगर ज़्यादा ही बनाना हो तो थोड़ा सा प्रसाद अलग निकाल दिया और फिर बाकी के लड्डू बना दिए। तो तिल का तो ऐसा होता है, हेल्दी भी होता ही है, और प्रसाद में तो मेन यही होता है तिल कुट। तो यहाँ पर पर मैं लड्डू वगैरह कुछ नहीं बनाने वाली हूँ, मैं सिर्फ थोड़ा सा प्रसाद ही निकाल रही हूँ, इसीलिए मैंने ज़रा से तिल ही भुने हैं, ज़्यादा नहीं भुने हैं, क्योंकि लड्डू वगैरह तो ऐसा है कभी मन किया तो एक दो दिन बाद फिर बना लूँगी। आज बहुत ज़्यादा लेट हो गया था, अगर मैं सारी तिल छानने इस साफ़ करने बैठ जाती तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता, इसलिए इसको मैं स्लो आंच पे ही भूनूंगी क्योंकि ये बहुत जल्दी नीचे लग जाती है। तो स्लो आंच पे ही धीरे धीरे कंटिन्यूस इसको मैं चला रही हूँ।
तो जब मेरी तिल ब्राउन हो गई थी, इसको मैंने पीस लिया था मिक्सी में। आप लोग इसको कूट भी सकते हैं, काफ़ी लोग कूटते होंगे ना, क्योंकि तिल कूट ही जिसका नाम है उसको पीसने का तो कोई वो नहीं है, पर मैंने इसको पीस लिया। और ये है शक्कर, गुड़ डालो तो ज़्यादा बेटर है, पर शक्कर भी वही टेस्ट देता है। और कोई कोई तो उसमें अदरक भी डालता है कद्दूकस करके, मतलब पीसने के टाइम पर थोड़ा सा अदरक डाल देते हैं तो उसका भी बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। और मैंने यहाँ पे ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स नहीं डाले हैं, सिर्फ और सिर्फ मैं यहाँ पे किशमिश ही डाले हैं इसमें।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। तो आज है Lohri, so happy Lohri to all. Lohri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बस आज एक जरा सा वो हो गया है कि बारिश हो गई है, ओला ओले गिरे हैं, तो थोड़ा हो जाता है ना मूड थोड़ा अजीब सा हो जाता है, क्योंकि बहुत प्लानिंग कर रहे हो जिस चीज़ की, क्योंकि काफ़ी धूमधाम से मनाई जाती है लोहड़ी। ढोल नगाड़े मतलब ढोल वगैरह बजते हैं, सारे लोग मिलके कितने अच्छे से मनाते हैं, पर बारिश की वजह से थोड़ा सा उसका वो कम हो गया है। तो चलो फिर भी कोई बात नहीं, मनाने वाले तब भी मनाएंगे ही मनाएंगे। तो लोहड़ी तो है ही आज, और एक व्रत भी है, sakat ka vrat। तो ऑलमोस्ट सभी ने आज रखा होगा, क्योंकि आज चढ़ता चढ़ती है, कल उतरती है, तो कल दिन तक है सकट, तो हम तो आज ही कर देंगे। वो मैंने प्रसाद बना लिया है, उसको तिली को भून करके सकट के दिन जो प्रसाद बनता है तिलकुट का, वो मैंने बना लिया है। भले ही एक डेढ़ घंटे बाद पूजा करूंगी मैं, क्योंकि बारिश की वजह से आज के दिन बारिश भी ऐसा होता है कि आती ही आती है, क्योंकि तारे चांद खोल करके व्रत खुलता है तो उसमें बारिश भी आती है, तो थोड़ा और लेट हो जाता है। तो मैंने सोचा तब तक मैं डिनर की प्रिपरेशन कर लूँ। तो प्रसाद तो मेरा तैयार है, सब्जी भी हम लेके आए। आज लगी बारिश में हम लोग सब्जी लेने गए, दीदी मैं और आंटी, क्योंकि सब्जी कुछ नहीं थी ना, नीचे थी ना मेरे पास थी, और आंटी के पास भी थोड़ी बहुत होगी। पर ऐसा होता है ना, साथ होता है ना दो तीन, तो मजा आता है। ऐसे मौसम में भी काफी मजा आता है, पर यह है कि सर्दियों में थोड़ा कम मजा आता है, क्योंकि पहले ही ठंड लग रही होती है, ऊपर से और अगर भीग जाओ तो बहुत बुरी हालत होती है। बच्चे घर में ही थे, बच्चों को हम नहीं लेके गए थे। और मुझे सब्जियां भी संभालनी है। आज ये लेके आए हैं कुछ नई सब्जी, सिंबल dodda. सिंबल dodda मैं भी फर्स्ट टाइम ही देखूं देख रही हूँ। इन्होंने पूछा होगा सब्जी वाले भैया से, तो उन्होंने बोला ये बहुत पौष्टिक सब्जी होती है, बहुत अच्छी होती है, सर्दियों में मोस्टली मिलती है, तो ये ले आए। अब मैंने फिर इसकी एक दो रेसिपी देखी यूट्यूब पे, वहां से फिर मैंने मम्मी को फोन करके पूछा, मैंने कहा भाई सिंबल dodda क्या है, मतलब कैसे बनती है, क्योंकि हर एक चीज को बनाने का अपना एक तरीका होता है। तो मम्मी ने बताया फिर कि उसको काट के अंदर का पार्ट हटा दो और फिर उसको उबाल लो एक थोड़ा सा, तब जाके वो बनेगी, क्योंकि होता होगा कुछ उबालना जरूरी होता होगा।
Semal dodda होता है।
मैं क्या बोल रही हूँ?
सिंबल।
Semal dodda, और ये बोल रहे तो सिंबल सिंबल बोल रही है। भाई फर्स्ट टाइम सुना है तो गड़बड़ शड़बड़ तो होगी। अब Semal dodda की sabji कैसे बनती है मैं भी फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। I hope आप सबको भी अच्छी लगे, क्योंकि मुझे पता नहीं अच्छी लगेगी कि नहीं। इन्होंने बोला टेस्ट तो बहुत अच्छा होता है।
और दिखने में काफ़ी लोगों को पता भी होगा क्योंकि सर्दियों के टाइम पे काफ़ी लोगों ने बनाई भी होगी। सेम्बल के तो बहुत आयुर्वेदिक लाभ भी है, जोड़ों का दर्द वगैरह इससे सही होता है, मैंने सुना है, पर मैंने तो पहली बार देखा है। मैंने सोचा ये ऐसी कुछ मतलब सिंघाड़े टाइप कुछ लेके आए हैं, फिर बाद में पता चला कि ये सब्जी है। चलो नई नई चीजें ट्राई करते रहना चाहिए, तो मैं भी इसको ट्राई करती हूँ। काटती हूँ पहले, फिर बॉईल करूंगी।
तो इसको मैंने उबाल लिया है, हाफ बॉईल करने को बोला था भैया ने कि हाफ बॉईल करना है इसको, जो सब्जी वाले भैया उन्हीं से ये रेसिपी सुन के आए थे। हाफ हाफ बॉईल करने के बाद इसको मैंने निचोड़ा है पहले अच्छी तरीके से, फिर दो चार बार साफ़ पानी में धोया है। और ये है दो से तीन प्याज, हरी मिर्च और लहसुन मैंने इसी में ग्राइंड कर दी है। और ये है दो टमाटर। तो इन्होंने बोला था भाई अच्छे खासे मसाले में बनाना तभी टेस्ट आएगा, तो मैंने कहा चलो भाई देखते हैं, अच्छे खासे मसाले में ही बनाऊँगी। तो इतना मसाला तो मैं पनीर वगैरह भी बनाती हूँ उसमें भी नहीं डालती हूँ, तो इसमें तो मैंने छक के मसाला डाल दिया। मैंने कहा आज कोई शिकायत का मौका दूंगी ही नहीं, कहीं बोले तेरे को बनानी नहीं आई या कुछ भी। तो पहले ही मुझे जिस चीज़ों में ऐसा रहता है ना, मुझसे नहीं, मतलब पहली फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ तो उसमें मैं पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देती हूँ, क्योंकि भाई कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। इतनी मेहनत से ये लेके आए हैं, मेहनत से मतलब फ़र्स्ट टाइम कुछ सोच के ही लेके आए होंगे कि टेस्टी, सब बोलते टेस्टी है। इन्होंने बचपन में एक बार ये सब्ज़ी खाई थी, तो मैंने कहा चलो मैं भी बना के देखती हूँ। वैसे तो पौष्टिक तो है ही, मैंने जब इसको सर्च किया था तो सबने बोला था सिंबल Semal dodda पौष्टिक होता है बहुत ज़्यादा, तो मैंने कहा चलो बनाने में कोई हर्ज नहीं है, बना लेते हैं, हर एक चीज़ ट्राई करनी चाहिए। तो यहाँ पर वही जैसे सब सब्जियाँ बनती हैं वैसे ही प्रोसेस से मैंने इसको भी बनाया था। तेल में प्याज वगैरह पहले ब्राउन कर लिया था और हींग भी मैंने डाली थी, क्योंकि हींग तो हर सब्जी में मैं ज़रूर डालती हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया था टमाटर। बीच बीच में मैं अपने और भी काम कर रही थी, जैसे सब्जियां जो मैं लेके आई थी वो मैंने सेट करनी है, क्योंकि किचन टाइम में आप ये सब काम भी लेके चलते हो, एक ही काम में अगर चिपके रहोगे तो और कामों के लिए फिर टाइम नहीं निकलता है, या तो आपको ज़्यादा ही टाइम देना पड़ता है। इसलिए बीच बीच में मैं सारे काम निपटा रही थी अपने। और यहाँ पर मसाले को अच्छी तरीके से भूनना है, जैसे और सब्जियों में भूनते हैं हम।
तो यहाँ पर वैसे तो हो चुका था ये मसाला तैयार, पर मैंने सोचा चलो दो चार मिनट और भून लेती हूँ। फिर उसके बाद मैंने इसमें डाल लिए थे जो Semal dodda की sabji थी उबाली हुई वो। तो अच्छी तरीके से मैंने इसको मसाले में कर दिया था मिक्स, ताकि दस मिनट तक अगर मैं इसको पकाऊं तो अच्छे से ये इसमें मिक्स हो जाए। बना तो मैं पहली बार रही थी इसको, इसलिए मेरे मन में बहुत सारे सवाल थे, पता नहीं कैसी बनेगी, अच्छी बनेगी, नहीं बनेगी, इसको मतलब मुझे कैसी लगेगी, इनको <laughs> कैसी लगेगी। तो दस मिनट बाद मैंने देखा था तो ये कुछ ऐसी दिख रही थी, दिख तो वैसी ही रही थी पर ये पक चुकी थी, मतलब करछी से हम चेक कर रहे थे तो ये पक्की दिख रही थी, टूट रही थी आराम से। और टेस्ट में भी बहुत टेस्टी थी, जैसे अरबी का टेस्ट होता है वैसा टेस्ट दे रही थी। सो आप अगर डोडे की सब्ज़ी काफ़ी बार खाते हैं, बना चुके हैं तो मेरे को ज़रूर बताना। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। Bye bye.